नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्र सरकार के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का विरोध प्रदर्शन लगातार चौबीसवें दिन जारी है। इधर हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के साथ मुलाकात के बाद संकेत दिए हैं कि किसान आंदोलन का हल दो से तीन दिनों के अंदर निकल सकता है। यदि किसान हाँ या ना में उत्तर की मांग के बिना आगे आते हैं तो सरकार बातचीत के लिए तैयार है। बता दें, सीएम खट्टर ने कहा, मेरा मानना है कि अगले दो से तीन दिनों में किसान और सरकार के बीच बातचीत हो सकती है। उन्होंने कहा, किसानों के विरोध का हल चर्चा के माध्यम से ही निकल सकता है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार अगले दो से तीन दिनों में सर्दी बढ़ेगी। हालाँकि हवा तेज रहने के कारण राज्य में कोहरा का प्रभाव थोड़ा कम रहेगा। इस दौरान राजधानी रांची का तापमान आठ डिग्री से नीचे जाने की उम्मीद है। बता दें, राज्य के मौसम में बदलाव उत्तर पश्चिम से आने वाली हवाओं के कारण देखने को मिल रहा है। सीएम पर रेप के आरोप को जेएमएम ने बताया बदनाम करने की साजिश। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर एक महिला ने रेप का आरोप लगाया है। बता दें, राष्ट्रीय महिला आयोग ने इस पर संज्ञान लिया है। एनसीडब्ल्यू ने ट्वीट किया कि एक मॉडल ने आरोप लगाया है कि 2013 में उसके साथ रेप किया गया। बाद में उसके परिवार को घटना के बारे में सार्वजनिक तौर पर नहीं बोलने की धमकी दी गई। इस पूरे मामले के बाद अब हेमंत सोरेन की पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा उनके बचाव में आ गई है। नए साल में बासुकीनाथ में श्रद्धालुओं को मिलेगी क्यू कॉम्प्लेक्स की सौगात। नए साल में दुमका जिला में स्थित बासुकीनाथ के श्रद्धालुओं को क्यू कॉम्प्लेक्स की सौगात मिलेगी। बता दें, ग्यारह दशमलव चार जीरो करोड़ की लागत से बने भवन का लाभ श्रावणी मेला 2021 में बासुकीनाथ पहुँचने वाले कांवरियों को मिलेगा। क्यू कॉम्प्लेक्स से मंदिर परिसर को जोड़ने का काम अभी बाकी है। बता दें, क्यू कॉम्प्लेक्स में एक साथ बीस हजार श्रद्धालु की कतार लगेगी। कतार में बैठने की भी व्यवस्था की गई है। झारखंड में सात हजार वैक्सीनेटर देंगे एक लाख लोगों को टीकाकरण। झारखंड में टीकाकरण के लिए प्रशिक्षण का कार्य पूरा हो चुका है। बता दें, शुरुआती चरण में झारखंड में सात हजार वैक्सीनेटर एक लाख लोगों को कोरोना का टीका लगाएँगे। स्वास्थ्य विभाग के एनएचएम के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने इसकी पुष्टि की है। उधर स्वास्थ्य विभाग के टीकाकरण प्रभारी डॉक्टर अमर कुमार मिश्रा ने बताया कि झारखंड में पहले चरण में एक लाख दो हजार दो सौ हेल्थ वर्कर्स को टीका दिया जाना है। सोमवार से स्कूलों को खोलने का आदेश जारी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सोमवार से कक्षा दस एवं बारहवीं के लिए स्कूलों को खोलने का आदेश शनिवार को जारी कर दिया है। इसमें कहा गया है कि अभिभावकों की सहमति से ही बच्चे बोर्ड परीक्षाओं में मार्गदर्शन के लिए स्कूल बुलाए जा सकते हैं। अभिभावकों को यह स्वीकृति सह घोषणा पत्र देना होगा कि उनके बच्चे पिछले तीन सप्ताह से न तो कोरोना संक्रमित हुए हैं और न ही उनमें इसका कोई लक्षण है।
लातेहार में पुलिस उग्रवादी मुठभेड़। झारखंड के लातेहार जिला के चंदवा थाना क्षेत्र के सुदूरवर्ती पहाड़ी और जंगली क्षेत्र में उग्रवादी फिर सक्रिय होने लगे हैं। बता दें, चार दिनों में यह दूसरा मौका है जब उग्रवादी संगठन और पुलिस का आमना सामना हुआ। चंदवा थाना क्षेत्र के लटदाग बस्ती से सटे रामपुर पहाड़ के पास जंगल में उग्रवादी संगठन टीपीसी और पुलिस के बीच मुठभेड़ हुई। बता दें, सीआरपीएफ ई एक सौ तैंतीस बटालियन और स्थानीय पुलिस की टीम उग्रवादियों की धरपकड़ के लिए रामपुर जंगल में पहुँची। पुलिस की टीम पर दूर से नजर पड़ते ही उग्रवादियों ने फायरिंग शुरू कर दी। दोनों ओर से गोलियाँ चलने लगी। परीक्षा की तैयारी को लेकर कैलेंडर आधारित होगी पढ़ाई। जेसीईआरटी के आदेशानुसार रांची जिला शिक्षा पदाधिकारी ने सभी प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि कक्षा एक से आठवीं के लिए पाठ्यक्रम पुनरावृत्ति सह आच्छादन कैलेंडर तैयार किया गया है, जिसे छात्रों को उपलब्ध कराएँ। परीक्षा की बेहतर तैयारी को लेकर इसे बनाया गया है। बता दें, कैलेंडर के माध्यम से शिक्षकों को शिक्षण अधिगमन की संक्षिप्त एवं ठोस रूपरेखा प्राप्त होगी तथा विद्यार्थियों को स्वयं अध्ययन में सहूलियत होगी। झारखंड में दो सौ सैंतालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से 128, पूर्वी सिंहभूम 35, हजारीबाग 14, बोकारो 12, पलामू 10 तथा धनबाद से 6 नए संक्रमित मिले हैं। बता दें, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, सिमडेगा तथा लातेहार में कोई संक्रमित नहीं मिले हैं, जबकि अन्य जिलों में पाँच या इससे भी कम नए संक्रमित मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख बारह हजार आठ सौ तिरपन है, जबकि एक लाख दस हजार एक सौ पच्चीस लोग स्वस्थ हुए और एक हजार दस की मृत्यु हो गई। पुरानी पेंशन के लाभ की मांग को लेकर हाई कोर्ट पहुँचे पुलिसकर्मी। पुरानी पेंशन योजना का लाभ देने की मांग को लेकर 100 से ज्यादा पुलिसकर्मियों ने झारखंड हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। बता दें, सतीश शुक्ला व अन्य की ओर से अधिवक्ता चंचल जैन ने हाई कोर्ट में उक्त याचिका दाखिल की है। अधिवक्ता चंचल जैन ने बताया कि इस याचिका में पुरानी पेंशन योजना तीस ग्यारह दो हज़ार चार तक प्रभावी का लाभ दिए जाने की मांग की गई है। रांची में 29 दिसंबर को विकास मेला, नौकरी कर्ज माफी के तोहफे। हेमंत सरकार के एक वर्ष पूरे होने पर 29 दिसंबर को रांची के मोराबादी मैदान में राज्य और जिला स्तर पर विकास मेला का आयोजन किया जाएगा। मेले के सफल आयोजन को लेकर मुख्य सचिव ने चार आईएएस अधिकारियों की एक कमेटी बनाई है। बता दें, मेले में दस हजार लड़कियों को रोजगार देने के लिए नियुक्ति पत्र बांटने की तैयारी कर ली गई है। इसके अलावा आदिवासी छात्रों को विदेश में शिक्षा के लिए छात्रवृत्ति, युवाओं के लिए मुख्यमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के तहत आसान ब्याज पर ऋण देने की घोषणा हो सकती है। पश्चिमी सिंहभूम में सोमवार से प्रखंडों में कंबल का वितरण शुरू होगा। गरीबों को ठंड से राहत देने के लिए जिला प्रशासन की ओर से सभी प्रखंडों में कंबल का वितरण कर दिया गया है। बता दें, प्रखंडों में कंबल का वितरण सोमवार से शुरू कर दिया जाएगा। पश्चिमी सिंहभूम जिला में सैंतीस हजार चार सौ तिहत्तर कंबल वितरण का लक्ष्य रखा गया है। इस बार पहले के मुकाबले बेहतर क्वालिटी का कंबल गरीबों को दिया जाएगा।
पाकुड़ में ग्रामीण सड़क का शिलान्यास। सूबे के ग्रामीण विकास मंत्री सह स्थानीय विधायक आलमगीर आलम ने शनिवार को पाकुड़ प्रखंड के सीता पहाड़ी में राज्य संपोषित योजना मद से बनने वाली सड़क का शिलान्यास किया। मौके पर मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि स्थानीय लोग की इस सड़क निर्माण को लेकर काफी दिनों से मांग कर रहे थे। अब इस सड़क का निर्माण जल्द ही पूरा हो जाएगा और इस इलाके के लोगों को आवागमन में सुविधा होगी। देवघर एयरपोर्ट निर्माण को लेकर समीक्षा बैठक। देवघर के कुंडा क्षेत्र के एयरपोर्ट सभागार में शनिवार को डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने एयरपोर्ट अथॉरिटी सहित जल विद्युत विभाग सहित अन्य विभागों के सभी अधिकारियों के साथ बैठक की। मौके पर डीसी ने कहा कि मुख्यमंत्री hemant soren का लगातार एयरपोर्ट के लिए दिशा निर्देश प्राप्त हो रहे हैं। वे इसे जल्द से जल्द एयरपोर्ट शुरू करने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश भी दे रहे हैं, जिसको लेकर जिला प्रशासन प्रत्येक सप्ताह एयरपोर्ट अथॉरिटी और अन्य अधिकारियों के साथ बैठक कर समीक्षा कर रही है। नेतरहाट समेत तीन सौ इक्यावन आवासीय स्कूलों में भी जनवरी से क्लास शुरू होगी। झारखंड में नेतरहाट समेत तीन सौ इक्यावन आवासीय विद्यालयों में भी जनवरी से दसवीं और बारहवीं की कक्षाएँ शुरू हो सकेगी। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग और अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पिछड़ा व अल्पसंख्यक कल्याण विभाग इसका प्रस्ताव आपदा प्रबंधन विभाग को सोमवार को भेजने की तैयारी कर रहा है। प्रस्ताव में विभाग की ओर से दसवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं को आवासीय स्कूलों में आकर रहने और पढ़ने की अनुमति मांगी जा रही है। गोल प्रतिभा खोज परीक्षा के लिए उन्नीस तक करें आवेदन। गोल इंस्टीट्यूट की ओर से गोल प्रतिभा खोज परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है, जो 17 जनवरी को प्री परीक्षा ऑनलाइन आयोजित की जाएगी। इसमें सफल विद्यार्थी 31 जनवरी को ऑफलाइन परीक्षा में भाग ले सकेंगे। झारखंड और बिहार समेत पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के सभी केंद्रों में परीक्षा होगी। इसके लिए 19 दिसंबर तक फॉर्म भरा जा सकता है। बता दें W W W dot gate dot in पर परीक्षा संबंधी पूरी जानकारी उपलब्ध है। इसका आवेदन शुल्क दो सौ रुपये निर्धारित किया गया है। परीक्षा में सफल होने वाले विद्यार्थी को शत प्रतिशत छात्रवृत्ति दी जाएगी। छठी से लेकर बारहवीं कक्षा में पढ़ाई करने वाले विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। स्थानीय नियोजन नीति को लेकर धरना। आदिवासी मूलवासी जनाधिकार मंच ने शनिवार को राजभवन के समीप धरना दिया। इस दौरान झारखंड स्थानीय नियोजन नीति लागू करने व भाषा संस्कृति की रक्षा करने की मांग की गई। मंच के अध्यक्ष राजू महतो ने कहा कि झारखंड में खतियान के आधार पर स्थानीय नीति लागू की जानी चाहिए। निजी विद्यालय खोलने की अनुमति देने को लेकर शांति मार्च। झारखंड प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने शनिवार को दुमका जिला में शांति मार्च निकाला। मार्च में रांची एवं जिला इकाई के निजी विद्यालयों में कार्यरत शिक्षक शिक्षिकाएँ सम्मिलित हुए। एसोसिएशन गांधी मैदान में एकत्रित होकर विभिन्न मांगों को लेकर नगर भ्रमण करते हुए जिला शिक्षा कार्यालय पहुँच जिला शिक्षा उपनिदेशक को ज्ञापन सौंपा।
नैतिकता के आधार पर मुख्यमंत्री इस्तीफा दे बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा कि पिछले सात दिनों से सोशल मीडिया और मीडिया के विभिन्न प्लेटफॉर्म में यह खबर घूम रही थी कि मुंबई की एक मॉडल के साथ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बलात्कार किया था। रेप का आरोप रहते कोई मुख्यमंत्री के पद पर एक क्षण भी कैसे रह सकता है? भारत के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ है जब रेप का आरोपी मुख्यमंत्री के पद पर रहा हो। इसलिए नीति का तकाजा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को अपने पद से अविलंब इस्तीफा देना चाहिए और खुद इस पूरे मामले की सीबीआई जांच की अनुशंसा करनी चाहिए। धान खरीद के डैमेज कंट्रोल में जुटी सरकार। किसानों को उनकी उपज का वाजिब मूल्य दिलाने के साथ ही प्रोत्साहन के रूप में उन्हें बोनस देने की घोषणा के जमीनी क्रियान्वयन में आ रही परेशानियों को दूर करने में राज्य सरकार जुट गई है। हाल के दिनों में व्यवस्था में सुधार भी हुआ है और पिछले एक सप्ताह से धान खरीदी में तेजी आई है। इधर धान क्रय को लेकर विपक्ष के लगातार हो रहे हमले से चिंतित राज्य सरकार डैमेज कंट्रोल में जुट गई है। धान खरीद की प्रक्रिया को तेज करने के साथ ही किसानों को भरोसे में लिया जा रहा है। सरकार पर भरोसा रखे और बिचौलियों के चक्कर में न पड़े। सरकारी गैर सरकारी आईटीआई खोलने की मांग। राज्य के सरकारी व गैर सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को खोलने की तैयारी है। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इसकी अनुमति गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग से मांगी है। विभाग ने अगले साल जनवरी फरवरी माह में औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में प्रस्तावित परीक्षा का हवाला देते हुए इसकी मांग की है। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के मंत्री सत्यानंद भोक्ता के अनुसार संबंधित संस्थानों में ऑनलाइन कक्षाएं तो हो रही है, लेकिन परीक्षा के कारण कम से कम एक दो माह ऑफलाइन कक्षाएं जरूरी है। पाँच साल के दौरान जेल से छूटे अपराधियों का सत्यापन होगा। शहर में बढ़ रहे अपराध पर अंकुश लगाने को लेकर शुक्रवार को सिटी एसपी सौरभ ने थानेदारों और ओपी प्रभारियों के साथ बैठक की। सिटी एसपी ने क्राइम मीटिंग में सभी थानेदारों को निर्देश दिया कि पाँच साल के दौरान जेल से छूटे अपराधियों का सत्यापन करें, संदिग्ध पाए जाने पर उनके खिलाफ कार्रवाई करें। रांची के मोराबादी मैदान में फिल्म रसीम रॉकेट की शूटिंग। राजधानी रांची अब फिल्म की शूटिंग के लिए बॉलीवुड के फिल्म निर्माताओं और निर्देशकों की पहली पसंद बनती जा रही है। बता दें, प्रिंस ऑफ रांची और भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी पर बनी film Dhoni the untold story के बाद अब रसीम रॉकेट फिल्म की शूटिंग रांची में हो रही है। इसके लिए चर्चित अभिनेत्री तापसी पन्नू रांची पहुंच गई है। इस फिल्म की शूटिंग मोराबादी स्थित बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में हो रही है।